पाहड़े लिखने की ट्रिक याद करने की ट्रिक नहीं होती, तो पाहड़े याद करने की ट्रिक क्या है, पाहड़े याद करने की सिर्फ एक हिट दिखें, और वो ट्रिक क्या है, हैलो स्टुडेंट, स्वागत है आपका अपने चैनल, जिसका नाम है कुछ सीखें, आज मैं आपको सिखाऊंगा, पाहड़ी कैसे लिखते हैं और पाहड़ी कैसे याद करते हैं वो विषिर्फ एक ही वीडियो में तो वीडियो को पूरा देखेगा चलिए सुरू करते हैं अझे का अपना एं वीडियो तो student देखें, सबसे पहले मैं आपको पाढ़े लिखने के ट्रीक बताऊंगा और उसके बाद मैं आपको पाढ़े याद करने के ट्रीक बताऊंगा तो देखें सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक कपाढ़ा लिखा है एक कपाड़ा यह आपको पता है कि एक कपाड़ा एक से लेकर दस तक गिंती की तरह होता है पर यहाँ पर हम दो कपाड़ा लिखेंगे तो देखें एक, दो, तीन, चार तो यहाँ पर हम कितना लिखेंगे? चार यानि कि यहाँ से जैसे हमने एक खाना गिना है यह दूसरा खाना दो, यह तीसरा खाना तीन, यह चोथा खाना चाल, ऐसी अब इसके बाद पांछ बागा खाना, फ़र यहां पर कितना आयária गझाएगाँगों छे, यानिके हमें संख्या नहीं गिनने हैं, हमें खाने गिनने हैं, यानिके एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, इसके बाद यह देखेंगे 15, यहाँ पर कितना लिखेंगे 16, यह 17 तो यहाँ पर कितना लिखेंगे 18, इसी तरीके से 19 तो यहाँ पर हम कितना लिखेंगे 20, यानि कि हमें सिर्फ खाने गिनने हैं, संख्या नहीं देखनी है, यानि कि 1, 2, 3, 4 इस तरीके से हमें खाने गिनने ह इस तरीके से आप जहां तक चाहिम आते हैं पाड़े लिख सकते हैं ऐसे कि मैं आपको तीन का पाड़ा लिख के दिखाता हूँ जैसे देखें एक, दो, तीन यानि कि हमने खाने गिने तो यहाँ पर तीन आगया ठीक है पिर इसके बाद अब इससी आगे किसंगे गिनेंगे तीन, चार, पांट, छे तो यहाँ पर कितना आएगा छे इसे तरीके से चे, साथ, आठ, नो यहाँ पर कितना हो जाएगा नो देखें, नो के बाद दस, ग्यारे, बारे यानि कि हमें खाने गिनने हैं एक, दो, तीन, चार, पांट, छे साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे अब इसके आगे देखें तेरे, चोदे, पंदरे इसके बाद सोले, सत्रे तो यहाँ पर कितना आएगा? अठारे फिर इसके बाद देखें अठारे, उनिस, बीस, एक्किस इसी तरीके से हम लिखते जाएंगे एक, किस के बाद, बाईस, तेहिस, चोबिस अब देखें पच्चीश, हबिस, सत्ताइस अब देखें सत्ताइस के बाद, अठाइस, उन्तिस, तीज अब देखें, हमारा तीन का पाड़ा रेडी हो चुका है तीन का पाड़ा लिखना है तीन, farm, अब देखेंगे तो आपने देखा होगा, हमारा पाड़ा बिल्कुल ठीक है आप चाहें तो ऐसा नहीं के पहले अगर हमें 6 पाड़ा लिखना आए तो हमें 4 और 5 पाड़ा लिखना पड़ेगा आप चाहिए तो संक्या छोड़ के भी लिख सकते हैं यानि के ये दोने पाड़े रहने देता हूँ मैं आपको 6 का पाड़ा लिखते दिखाता हूँ तो देखें 1, 2, 3, 4, 5, 6 ठीक है 6 का पाड़ा तो इससे आगे का हमें लिखना है इसकी संक्या तो क्या से लिखेंगे 6 के बाद है अगला खाना गिनेंगे इसका 7, 8, 9, 10, 11, 12 ठीक है अब देखें 13, 14, 15, 16, 17, 18 यानि कि हमें खाने गिनने हैं सिर्फ 18 के बाद 19, 20, 21, 22, 23, 24 देखें 25, 26, 27, 28, 29, 30 30 से आगे देखेंगे अब 31, 32, 33, 34, 35, 36 तो यहाँ पर कितना हैगा 36 इसी तरीके से 37, 38, 49, 44, 41 तो यहाँ पर कितना हो जाएगा 42 अब देखें 43, 44, 45, 46, 47 यहाँ पर कितना हो जाएगा 48 अब देखें 44 के बाद 59, 50, 51, 52, 53 तो यहाँ पर कितना हो जाएगा 54 इसके बाद देखें, 55, 56, 57, 58, 69, तो यहां कितना हो जाएगा, 60, इस तरीके से आप, जिस भी संख्या का चाहें, उस संख्या का पाड़ा लिख सकते हैं, 7 का, 8 का, 9 का, 10 का, 11 का जाद तक अब चाहें, वहां तक लिख सकते हैं, तो देखें, यह पाड़ा रेडी हो चुका है आप देखें, हम सही है या गलत है, तो आपने देखा हो अमारा 6 का पाड़ा बिल्कुल करेक्ट है, इसी तरीके से आप चाहें, तो साथ का, 8 का, 9 का, 10 का, 11 का, 12 का, जहां तक चाहें, मान तक पाड़ा लिख सकते हैं, अब मैं आपको बताऊंगा पाड़े याद केसे करते तो वीडियो को पूरा देखेगा तो इस्टुडेंट देखें अब मैं आपको बताने जा रहा हूं पाढ़े याद करने की ट्रिक जब भी आप यूटुब पर आते हैं और सर्च करते हैं पाढ़े कैसे याद करें तो क्या ही वीडियो आती है जिन पर लिखा होता पाढ़े करते हैं पाढ़े वैसे याद करते हैं जब आप उन वीडियो पर किलीक करते हैं तो सिर्फ उनमें पाढ़े लिखने के ट्रिक्ट बतायी सकती है रहने करें तो पर लिखने के सिवा और कोई ट्रिक नहीं है आप जादे से जादे पाढ़े याद करने की प्रैक्टिस कीजिए यानि कि रोज प्रैक्टिस कीजिए सिर्फ प्रैक्टिस से ही आप पाढ़े याद कर सकते हैं इसे भी काम में आप परफेट होने के लिए आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत अगर और वीडियो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चेनल को सबस्क्इब कीजिए और जादर से जादर वीडियो को शेयर कीजिए हम मिलते हैं अपने के लिए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद और पाड़े याद करने के लिए प्रैक्टिस करते रहिए